हेलो, गुड इवनिंग, नमस्कार। मैं Babita Tyagi, ICS coaching centre के इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। और जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हिस्ट्री का टॉपिक हमने स्टार्ट किया था, आधुनिक भारत हमने पढ़ना स्टार्ट किया था। और आधुनिक भारत में मैंने सबसे पहले जो दो क्लासेस ली हैं वो यूरोपीय कंपनियों का आगमन इंडिया में कैसे हुआ, कौन सी कंपनी किस टाइम पर आई, कैसे कैसे उनको यहाँ आने की ज़रूरत पड़ी, कौन से रूट्स पे किसका वर्चस्व था जिसके कारण ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी कैसे ऊपर बढ़ती चली गई और बाकी यहाँ आने वाले बाकी चार कैसे पिछड़े। आज इसके बारे में थोड़ा सा रिकॉल करते हैं, फिर आगे बढ़ेंगे। हमने जाना था पांच देश P D E D F, पुर्तगाली, डच, इंग्लैंड वाले, डेनमार्क, डेनिश जिनको कहते हैं, और फ्रेंच। ये पांच बड़े देश हैं जिन्होंने इंडिया आकर व्यापार करने को अपना टारगेट बनाया और अलग-अलग टाइम पर इन लोगों ने अपनी कंपनियां यहाँ पर भेजी, जिन लोगों ने काम किया कि इंडिया में कैसे अपने व्यापार को लगातार बढ़ाएं। हमने दो क्लासेस में इन पांचों के बारे में डिटेल में बात की थी। पहली क्लास में मैंने एक हिस्ट्री थोड़ा समझाया था कि क्यों, किस कारण से ये P D E D F यहाँ तक पहुँचे और क्या पहले भारत का व्यापार विदेशों के साथ नहीं था या क्या पहले भारत इससे पहले खोजा नहीं गया था, जैसा कि शब्दों में लिखा होता है, जो कि गलत है बिल्कुल, क्योंकि भारत का व्यापार पुराने टाइम से था, हड़प्पा के टाइम से इंडिया का व्यापार, इनफैक्ट हड़प्पा से भी पहले अगर देखें तो पुरानी सभ्यता के कुछ ऐसे अंश हैं जो इशारा करते हैं कि इंडियंस कभी पुराने टाइम से ही वर्ल्ड के साथ कनेक्टेड थे। हाँ, ये अलग बात थी कि अब टारगेट व्यापार को बढ़ावा देना था। P D E D F में से हम लोगों ने देखा था कि पुर्तगाली सबसे पहले आए, फिर डेनमार्क वाले ये डच आए, डच जो नीदरलैंड के, हॉलैंड के निवासी हैं। डच लोग हावी हुए पुर्तगालियों के ऊपर और पुर्तगालियों ने अपनी इज्जत बचाने के पॉइंट ऑफ व्यू से बम्बई को दहेज में दे दिया था ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी जहां से उठकर आई थी, यानी इंग्लैंड को। और इंग्लैंड के राजा ने फिर उसको एक तरह से लीज पे दे दिया, दस रुपये पाउंड की लीज पर। तो ये बेहद शर्मनाक था कि इंडिया का एक हिस्सा आपस में दहेज में लिया दिया जा रहा है जिसमें इंडियंस का कोई इन्वॉल्वमेंट भी नहीं था। खैर, बी ई आई सी, इंग्लैंड की जो कंपनी अपने यहाँ आई थी बी ई आई सी, ये हावी हुई डच, डच लोगों पर और बेदरा की लड़ाई से इन्होंने इनको यहाँ से लगभग खत्मा कर दिया इनका। डेनिश जो लोग थे, जब ये आए तो इन्होंने देखा कि आपस में इतनी लूटपाट मची हुई है, ये चारों इतने लड़ रहे हैं कि उनके यहाँ रहने का मतलब नहीं था। तो उन्होंने जिन हिस्सों में अपना थोड़ा बहुत कामकाज फैलाया, व्यापार को बढ़ाया, वो सारा बेच के जाते रहे इंग्लैंड वालों को। तो देखो इंग्लैंड कैसे हावी हो गया, बी ई आई सी। पुर्तगालियों पे हावी हुए डच और डच पे हावी हुए इंग्लैंड वाले, और इंग्लैंड वालों को बेच गए डेनिश अपनी सारी जितनी उनकी प्रॉपर्टी थी। बाद में एक बड़ी ताकत के रूप में फ्रेंच आए जो 1664 में काफ़ी लेट आए, क्योंकि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी 1608 में अपना एक आदमी कैप्टन हॉकिंस के नाम से इंडिया में भेज चुकी थी जहांगीर के टाइम में, जिनकी पूरी कोशिश थी कि सूरत में इनकी फैक्ट्री बने, लेकिन सूरत में थोड़ी सी खटपट रही जिसके चलते सूरत की फैक्ट्री का काम बीच में रुक गया और मछलीपत्तनम जो आंध्र प्रदेश में पड़ता है, यहाँ इनकी पहली फैक्ट्री वर्किंग स्टेज में आई। लेकिन 1613 की फैक्ट्री, सूरत की फैक्ट्री इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आए। अगर आप दो दिन की क्लासेस देखेंगे, ये सब बातें मैं उन्हीं टॉपिक्स में से उठा के बता रही हूँ, क्योंकि आज की क्लास पढ़ने के लिए बैकग्राउंड का पता होना बेहद ज़रूरी है। चलिए अब हम जानते हैं कि इंडिया में इकलौती बड़ी ताकत रह गई बीईआईसी। इनको टक्कर देने की कोशिश की थी फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी ने। इन दोनों के बीच अच्छी खासी लड़ाई चली और कल की वीडियो का लास्ट पार्ट था कर्नाटक युद्ध, तीन कर्नाटक युद्ध जो मैंने बताए थे कि यूरोप में भी चल रहे थे और अमेरिका में भी चल रहे थे और इंडिया में भी। और अगर आपको याद हो तो आ पा पे करके एक फॉर्मूला बताया था, आक्सला शपेल, पा मतलब पौंडीचेरी और पे मतलब पेरिस की संधि। तो इन तीनों संधियों से ये क्लियर कट सबके सामने आ गया। और एक लड़ाई मैंने कल बताई थी वांडीवाश 1760 में, जिससे ये कंफर्म हो गया कि इंडिया पे जो लंबे टाइम तक टिकेंगे ना वो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी वाले होंगे। तो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की धाक चल पड़ी यहाँ पर फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी के इन कर्नाटक युद्धों में हारने के बाद। जब ये सब चल रहा था तो ये कंपनी अकेली नहीं लड़ रही थी, हम भी तो कुछ थे ना। हमारे यहाँ पे भी पुराने टाइम में बड़े-बड़े बादशाहों ने अपना बहुत बड़ा एक वर्चस्व खड़ा किया हुआ था। और कल मैंने आपको बताया था कि जब ये कंपनी यहाँ परमिशन लेने आई तो इंडिया में राज था जहांगीर का, और जहांगीर कोई छोटा आदमी नहीं है, जहांगीर एक बहुत बड़ा, अच्छा ठीक है, इंग्लिश की क्लास आज नहीं हो पाएगी, नरेंद्र सर की तबीयत थोड़ी ठीक नहीं है, बहुत सारे बच्चे मेरे ख्याल कमेंट्स में पूछ रहे होंगे, तो आज इंग्लिश की क्लास नहीं है, आज मेरी क्लास इसलिए आधा घंटा पहले हो गई है। क्या फ़र्क पड़ता है कोई भी टीचर पढ़ाए, आप लोगों को पढ़ने से मतलब रखना चाहिए। देखो मैं तो ये मानती हूँ सारी क्लासेस पढ़नी चाहिए, सभी टीचर्स कुछ ना कुछ सिखा के जाते हैं, और चाहे मैं पढ़ाऊँ, चाहे नरेंद्र सर पढ़ाएँ, चाहे परिमल सर पढ़ाएँ या सुनील सर पढ़ाएँ, हर कोई अलग नॉलेज आपको दे सकता है, हर कोई अलग बातें बताएगा, तो सभी की बातें सुन लेनी चाहिए। आज सर की क्लास नहीं है, उम्मीद है कल तक वो ठीक हो जाएंगे तो उनकी क्लास रहेगी। ठीक है, चलिए वापस आते हैं। तो वांडीवाश के युद्ध से क्लियर हो गया कि फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी जो है उनका राज उतना बढ़िया नहीं टिकेगा और इंडिया पे राज चलेगा ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का। तो जब ये लोग यहाँ आए थे तो जहांगीर के बाद देखो आपको पता है शाहजहां भी ताकतवर थे, औरंगजेब बहुत ताकतवर था, बहुत बड़ा नाम था, और औरंगजेब ने तो इंडिया क्या उस टाइम के अफगानिस्तान तक की प्रॉपर्टी इनकी थी, बांग्लादेश का पूरा हिस्सा इनका था, और पूरे भारत में भी और ऐड कर दे सबसे बड़ा क्षेत्रफल अगर मुगलों में किसी के टाइम में रहा है तो वो औरंगजेब है। औरंगजेब के टाइम में भी ये ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी यहीं काम कर रही थी। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी धीरे धीरे हावी हुई जब औरंगजेब की डेथ हुई 1707 में। कंपनी 50 साल भी समझ नहीं पाई कि औरंगजेब के बाद इतनी बड़ी ताकत नहीं है कोई जो कंपनी को रोक पाए। लेकिन जब विदेशी आक्रमणकारियों ने, नादिर शाह का कल भी एग्जाम्पल दिया था, नादिर शाह ने जब यहाँ अटैक किया तो और जो यहाँ का बड़ा बादशाह था, कहने का बड़ा बादशाह मोहम्मद शाह रंगीला, जब वो लड़ ही नहीं पाया तो ये धीरे धीरे सबकी समझ में आ गया कि अब शायद इंडिया पे वो ताकत, वो हुकूमत राज नहीं कर रही जो कि सदियों से यहाँ बैठी हुई थी और जिनके डर से कभी ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की भी हिम्मत नहीं हुई कि इंडिया पे राज करने का प्लान करे। लेकिन अब धीरे धीरे चीज़ें बदलेंगी। आज हम जो पढ़ने जा रहे हैं कि कैसे इंडिया में बदलाव आया।
और ये कंपनियां इतनी हावी साबित हुई। अब इस कहानी को ध्यान से सुनना, क्योंकि आज मैं हिस्ट्री के तो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक उठा रही हूँ। आपने छठी सातवीं में पढ़ा था प्लासी का युद्ध और बक्सर का युद्ध, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट हिस्ट्री के टॉपिक्स में गिने जाते हैं। इनका बैकग्राउंड पता होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि कहानियाँ पता होंगी तो फैक्ट अपने आप आपको समझ में आ जाएंगे। आज हम लोग शुरू करते हैं बंगाल के बारे में बात करना। बंगाल इंडिया के ना सबसे रिच सूबों में गिना जाता था, सबसे रिच, बहुत समृद्ध था, आर्थिक रूप से बहुत ज़्यादा पैसा था यहाँ पर। कारण बंगाल के पास कच्चा माल था। आप आज भी जानते हैं बंगाल में, पश्चिम बंगाल में वर्ल्ड का सबसे उपजाऊ डेल्टा में हमारा सुंदरबन का डेल्टा गिना जाता है, जो गंगा और ब्रह्मपुत्र नदियों की देन है। और इस डेल्टा, ऐसा तो नहीं है कि आज बन गया, ये तो सदियों से बना हुआ है ना। इस डेल्टा का उपजाऊ इलाका, और तब तो बांग्लादेश भी हमारा था, तो सोचो वर्ल्ड का सबसे उपजाऊ इलाका, डेल्टाई इलाका हमारे हिस्से में था। तो इमेजिन करो यहाँ खेती कितनी बढ़िया होती होगी। कृषि में समृद्ध था, कृषि में बहुत बढ़िया समृद्धि थी। और आप सभी जानते हैं कि कृषि से ही जो फैक्ट्री चलती हैं इनको कच्चा माल मिलता है। तो आप ये लगा लो कि जो प्रोडक्शन होता है फैक्ट्रीज में उसके कच्चे माल का भी बहुतायत है। और खेती, खान पीन, जो खाना पीना था, जिसमें हम लोग पटसन की बात करें, चावल की बात करें, आज भी नंबर वन है हमारा वो इलाका। तो तब तो रहा ही होगा, क्योंकि तब बांग्लादेश भी हमारे पास था, तो बहुत ज़्यादा रिच था। बंगाल इंडिया का वो इलाका है जो सबसे पहले मुगलों के हाथ से निकला। देखना अजीब बात, मुगलों के हाथ से सबसे पहले आज़ाद हुआ, सबसे पहले स्वतंत्र बना और सबसे पहले आया BEIC की चपेट में। तो जैसे ही ये मुगलों से आज़ाद हुआ, BEIC की गिद्ध वाली नज़रें इस पर थी और उन्होंने तुरंत इसके ऊपर कब्जा कर लिया। अब इस बीच में कैसे कैसे परिवर्तन हुआ थोड़ा इसको जानते हैं। जब ये मुगल थे ना, लास्ट मुगल एक ताकतवर अगर मैं बात करूं तो औरंगजेब हैं। इनके बाद तो फिर कोई इतना बड़ा है ही नहीं जिसको कि नाम से जाना जाए। इसके बाद वालों को कहते हैं उत्तर मुगल कालीन, नाम है लेकिन कोई साल भर राज कर रहा है, कोई पाँच महीने, कोई पाँच साल, लंबा कोई टिकने वाला लंबा बहुत बढ़िया राजा नहीं था या बादशाह नहीं था। औरंगजेब के टाइम में बंगाल में एक आदमी है जिसका नाम है मुर्शीद कुली खान। मुर्शीद कुली खान ये यहाँ का बहुत सारी किताबें लिखती हैं, सूबेदार बना, गलत है, स्टार्टिंग सूबेदार से नहीं हुई। सबसे पहले मुर्शीद कुली खां को यहाँ का दीवान बनाया गया। ये किसके काल की घटना है? बंगाल के टाइम में। दीवान का मतलब था पैसे कलेक्ट करने का काम था, ये टैक्स इकट्ठा करता था। ये टैक्स जा किसके पास रहा है? औरंगजेब के पास, उनके खजाने में। दीवान के रूप में काम किया, ठीक ठाक काम चल रहा था। इस टाइम पर 1707 में औरंगजेब एक्सपायर हो गए और 1717 में, कल मैंने बताया था एक बहुत बड़ा आदमी था फर्रुख सियर, अगर आप लोगों को याद हो, ये वो मुगल बादशाह है जिसको कोई बीमारी हो गई थी और जिसको बीमारी को ठीक करने के चक्कर में इंडिया में कोई बढ़िया उस टाइम पे वैद्य था नहीं, बीमारी ठीक नहीं हो पाई।
बीईआईसी के अंडर आए एक डॉक्टर ने इनका इलाज किया, ये ठीक हो गए। और खुशी-खुशी में इन्होंने क्या कहा कि बीईआईसी जो है वो स्वतंत्र व्यापार कर सकती है बंगाल में, महज तीन हजार रुपए दो, एक साल के तीन हजार। ये बहुत छोटी रकम थी अगर बंगाल की समृद्धि की बात करें तो। महज तीन हजार रुपए जमा कराओ और उसके बाद बंगाल में टैक्स फ्री व्यापार करो। तो एक तरह से फ्री का व्यापार है, कुछ पैसा नहीं देना, यहाँ से कमा के ले जाओ। ये फर्रुख सियर की देन थी जिसका नुकसान इंडिया ने उठाया लॉन्ग रन में जाके। अब फर्रुख सियर ने तीन हजार रुपये वाली बात तो कर दी, लेकिन इसका असर बंगाल पे पड़ता ना, क्योंकि टैक्स जो इकट्ठा होता था वो बंगाल लेता था, फिर बंगाल से वो जाता था दिल्ली, क्योंकि मुगल बादशाह दिल्ली में रहता था। ये तो एक्सपायर हो गए औरंगजेब। ये फर्रुख सियर का ये फरमान नुकसान करेगा बंगाल का। अब बंगाल का जो पहले दीवान था ना, वो बंगाल का सूबेदार बन गया, सूबेदार, और वही बंगाल का पहला स्वतंत्र शासक भी कहलाया। तो पहला स्वतंत्र शासक अगर एग्जाम में आ जाए बंगाल का कौन था, तो आप टिक करके आएंगे मुर्शीद कुली खां। जो स्वतंत्र होता है ना वो डिसीजंस ले सकता है, इसीलिए इसने डिसीजन लिया और इन्होंने अपनी राजधानी बनाई थी मुर्शिदाबाद, अपने नाम पर, जैसा नाम था वैसी राजधानी बना दी। एग्जाम में आ जाएगा मुर्शिदाबाद। पहले राजधानी थी ढाका, ढाका से राजधानी कहाँ गई? मुर्शिदाबाद। किसने बनाई? मुर्शिद कुली खान ने, जो पहले वहां का दीवान था, लेकिन अब वो क्या बन गया वहां का सूबेदार। सूबा बड़ा इलाका था, ठीक है, इतना समझ में आ गया होगा। अब मुर्शिद कुली खां काम करेगा। मुर्शिद कुली खां के बाद इसका कोई बेटा लायक नहीं है, तो इसने अपने दामाद को अपना हेड बना लिया। मतलब खुद जब एक्सपायर हुआ तो इनके दामाद अपना राजपाट संभालेंगे बंगाल का। अब इनके दामाद के टाइम में ना एक और हस्ती उभरी जो बहुत महत्वाकांक्षी था, जिनका नाम था अली वर्दी खां। पहले मुर्शिद कुली खां था, अब अली वर्दी खान है। अली वर्दी बेटा नहीं है, दोबारा सुन लो, मुर्शिद कुली खां का दामाद बना था और उस दामाद के अंडर एक आदमी था जो काम धाम देखता था, जिसका नाम था अली वर्दी खां। अली वर्दी खां बहुत महत्वाकांक्षी था। इसके मन में आया कि यार क्यों ना मैं इस एरिया का राजा बन जाऊं, मैं इस एरिया का स्वतंत्र शासक बनूं और काम करूं। तो अली वर्दी खां लायक होने के कारण बंगाल का हेड बन गया। तो पहला हेड ताकतवर कौन था? मुर्शिद कुली खां। अब दूसरा कौन बन गया? अली वर्दी खां। उसका दामाद भी आया था, लेकिन वो हिस्ट्री में ऐसा नाम खड़ा नहीं कर पाया जैसा अली वर्दी खां ने किया। अली वर्दी खां ने खूब बढ़िया काम धाम संभाला, अपने एरिया के आ, की समृद्धि पे खूब काम किया, बढ़िया इसने सब कुछ जो है सेना वैना तैयार कर ली। इसका कोई बेटा नहीं था, इसकी तीन बेटियां थी। उन तीनों बेटियों, जब ये एक्सपायर हुआ ना, तो उन तीनों बेटियों में जो छोटी बेटी थी उसका बेटा है जिसका नाम है siraj-ud-daulah. हो सकता है आपको समझने में थोड़ी दिक्कत लगे, कहानी है अपनी फैमिली पे इसको रख के देखो। एक आदमी हेड बन गया, पहले दीवान बना फिर सूबेदार बन गया। उस आदमी का लड़का लायक नहीं है कोई भी, तो उसकी जो दामाद है उसका, उसकी बेटी का जो हस्बैंड है वो बन गया। उसके टाइम में एक बाहर का फैमिली मेंबर से अलग एक आदमी आता है महत्वाकांक्षी, वो राजपाट संभाल लेता है। अब उसके घर में भी कोई लड़का नहीं है, तो उसकी तीन बेटियां हैं, उन तीनों बेटियों में जो सबसे छोटी बेटी है उसका बेटा लायक है और वो है नवाब siraj-ud-daulah, जो बंगाल को संभालेगा। siraj-ud-daulah ने काम संभाल लिया। siraj-ud-daulah जब नवाब बन गया तो उस राजा की, क्योंकि तीन बेटियां थी ना, बाकी दोनों के जो बच्चे थे वो चिढ़ने लग गए कि भाई नाना की प्रॉपर्टी का अकेला मालिक siraj-ud-daulah क्यों बनेगा, हम भी तो बराबर के हकदार हैं। तो वो क्या करने लगे, इसको परेशान करने लग गए। कई साल इसके ऐसे ही बीत गए, लड़ाई झगड़े में और विद्रोह में और इन सब में। घसीटी बेगम थी एक, हिस्ट्री में कभी कभी नाम आ जाता है, वो इसी की मौसी थी। खैर जो भी चला ठीक है, ये कामकाज संभाल पाया। इस दौरान ही आ, कल मैंने जो कर्नाटक युद्ध पढ़ाया था उसमें एक तीसरा युद्ध था जिसे कहा जाता है सप्तवर्षीय युद्ध। ये सात साल तक चला था और ये 1756 से स्टार्ट होके और 1763 तक चला था। ये सात साल आ गए सप्तवर्षीय युद्ध। जब ये युद्ध चल रहा था ना, उस दौर में ये किस किस के बीच था? British East British East India Company और मेन फ्रांस लड़ रहे थे। तो ये दो देश लड़ रहे थे, यही दोनों टक्कर में थे। अब ये था कि किसका सिक्का चलेगा। तो इस दौर में सप्तवर्षीय युद्ध के दौर में ये दोनों किलेबंदी करने लग गए। जहां जहां इन्होंने अपनी व्यापारिक कोठियां बनाई थी ना इंडिया में, जैसे सूरत था, मसूलीपट्टनम था, भड़ौच था, अहमदाबाद था, इस तरह के इलाकों में ये किलेबंदी करने लग गए। किलेबंदी का मतलब होता है इन्होंने एक तरह से उस एरिया का हेड बनने का आ, काम शुरू कर दिया। जब ये किलेबंदी स्टार्ट हुई तो बंगाल में जो आदमी है ना siraj-ud-daulah, इसने कहा तुम किलेबंदी कैसे कर सकते हो, तुम यहाँ पे किराएदार के रूप में आए थे, किराएदार का मतलब है आए हो, हम जब चाहेंगे निकाल देंगे, तुम्हें किलेबंदी करने का अधिकार किसने दिया? तो इन्होंने देखा कि siraj-ud-daulah की बात मानने की जरूरत नहीं है और siraj-ud-daulah के खिलाफ हम जा सकते हैं। तो इन लोगों ने BEIC ने siraj-ud-daulah के जो इसने कहा था कि भाई तुम लोग तो किराएदार हो ना, तुम फैक्ट्री जो तुमने फैक्ट्री बना ली इसकी किलेबंदी नहीं करनी, ये ऑर्डर दे दिया। लेकिन इस ऑर्डर को नहीं माना ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने। और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने, देखो कल मैंने दो फोर्ट बताए थे आपको, एक यहाँ बनाया था मद्रास में, लीज पर लिया था ना वहाँ के लोकल राजा से, फिर उस पर अधिकार कर लिया था। और ऐसा ही एक इन्होंने कलकत्ता में बनाया था, एक का नाम था सेंट जॉर्ज दक्षिण वाले का, और इसका नाम था सेंट विलियम फोर्ट। किले थे ये। तो आसपास में जब ये किलेबंदी हुई तो siraj-ud-daulah ने एंटी होके भाई तुम मेरे इलाके में कैसे किलेबंदी कर रहे हो, और इनको भगा दिया, इनसे छीन लिया, फोर्ट विलियम पे अधिकार कर लिया siraj-ud-daulah ने। अब ये बात चुभेगी BEIC को, और उन्होंने फिर कोशिश की कि वापस कैसे छीना जाए। 1756 के जून में जून 1756 में इन्होंने अधिकार कर लिया था हमारे अपने बंगाल के नवाब ने, siraj-ud-daulah ने। महज छः महीने के अंदर जनवरी 1757 में वापस छीन लिया क्लाइव ने ये अपना फोर्ट विलियम, जो फोर्ट विलियम जो हमारा ही था, अपना तो क्या था, इन्होंने तो सिर्फ बना के फॉर्मेलिटी की थी। अब ये देखो, ये पृष्ठभूमि है, ये कारण बनेगा प्लासी की लड़ाई का, क्योंकि राजा ने क्या कहा कि भाई तुम यहाँ किराएदार हो, तुम फैक्ट्री बना लो, लेकिन किलेबंदी मत करो। नहीं माने, किलेबंदी कर दी तो उसने जाके अटैक करके सेना का यूज करके और वो छीन लिया। छह महीने बाद वापस राजा से छीन लिया, तो राजा तो लड़ेगा ना। अब siraj-ud-daulah ने कहा भाई ये तो सिर पे से पानी जाने वाली बात हो गई, आज इतना कर रहे हैं कल कुछ और हिम्मत करेंगे। तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने फिर लड़ाई की घोषणा कर दी और वो लड़ाई कहलाती है हिस्ट्री में plasi ka yuddh. तो देखो कैसे हिस्ट्री की कहानियां हैं। plasi ka yuddh लड़ा जाएगा। प्लासी के युद्ध में ना बंगाल के नवाब को कोई चिंता ही नहीं है, क्योंकि वो जानता है कि उसकी तो पुराने टाइम से पैठ है यहाँ, कभी पुराने टाइम से बंगाल बहुत अमीर था। पचास हजार सैनिकों की सेना लेके प्लासी के मैदान में पहुंच गया siraj-ud-daulah, जो मेंटली बिल्कुल फ्री है, वो हंड्रेड परसेंट श्योर है कि मुझे जीतना ही है, बीईआईसी को मैं इजीली खदेड़ दूंगा। बीईआईसी महज कहीं लिखा है इकतीस सौ, कहीं लिखा है बत्तीस सौ, मतलब तीन हजार प्लस मान लें। सिर्फ इतने मुट्ठी भर सैनिक लेके, सौ तोपची थे, बाकी पैदल थे बहुत सारे, इतनी छोटी सी सेना लेके बीईआईसी जाके खड़ी हो गई, अ, इसमें अपना प्लासी के मैदान में। इस लड़ाई को देखने में लग रहा था कि शायद बीईआईसी हारेगी, शायद क्या कंफर्म हारेगी, क्योंकि इकतीस सौ आदमी तीन हजार आदमियों को पचास हजार आदमी अगर बिना लड़े भी मारेंगे ना तो कुछ भी नहीं है, इकतीस सौ या तीन हजार आदमी। अब इन इकतीस सौ आदमियों की छोटी सी सेना ने हावी पड़ के पचास हजार को हरा दिया। कैसे हराया? क्योंकि असलियत में लड़ाई हुई ही नहीं। मीर जाफर की गद्दारी ने इंडिया में एक बहुत खराब रोल प्ले किया। मीर जाफर ने, मीर जाफर और, अ, कुछ इसके साथ और भी कुछ लोग जुड़ गए थे, कुछ अमीर लोग भी थे, जगत सेठ थे उनमें से, बंगाल के बैंकर कहलाते थे, बहुत पैसा था उनके पास। लालच में आ गए, कंपनी ने इनको लालच दे दिया कि मीर जाफर को कि भाई तू इसका नौकर बन के क्या कमा रहा है, सेनापति था ये सेना का, बंगाल का सेनापति कोई छोटी हस्ती तो था नहीं। मन में क्या डाल दिया कि तू क्या कमा रहा है, अगर तू हमारा साथ देगा और इस लड़ाई में इसको हरवा देगा तो हम तुझे bangal ka nwab बना देंगे, और bangal ka nwab मतलब कितने बड़ी प्रॉपर्टी का मालिक। ये लालच में आ गया और कंपनी के झांसे में आके इसने इस पचास हजार की सेना को हरवा दिया, क्योंकि लड़ाई लड़ी ही नहीं गई। जब सेना यहाँ पे आके खड़ी हुई और जब राजा, अ, siraj-ud-daulah यहाँ मैदान में आया तो कोई अटैक हुआ ही नहीं। siraj-ud-daulah के कुछ खास आदमी थे, जल्दी ही भांप गए कि गड़बड़ है और शायद सेना मिली हुई है, अ, बीईआईसी के साथ।
बीईआईसी ने फायदा उठाया मीर जाफर का और नुकसान उठाना पड़ा siraj-ud-daulah. और siraj-ud-daulah क्यों कहूँ, कहीं ना कहीं भारत को, पूरे इंडिया को इसका नुकसान भरना पड़ा, क्योंकि जो हम इनके चंगुल में फंसे ना, उस युद्ध की पहली स्टार्टिंग थी plasi ka yuddh, वो पहली लड़ाई थी जिसमें इनकी ताकत बढ़ती चली गई। लड़ाई हुई ही नहीं, siraj-ud-daulah भांप गया था, कुछ लोगों ने उसको कवर दिया जो उसके खासे आदमी थे, और फिर उसको ले गए और ले जाके जब वो मीर जाफर के बेटे ने उसका फिर कत्ल कर दिया। यानी बिना लड़े एक लड़ाई का नाम लिया जाता है हिस्ट्री में। किताबें कहती हैं plasi के युद्ध में siraj-ud-daulah हारा और, अ, बीईआईसी की विजय हुई, जबकि रियलिटी ये है कि लड़ाई हुई ही नहीं थी। एक खासी बात और बता दूं, राजीव दीक्षित का नाम आप सभी ने सुना होगा, जो स्वदेशी की बहुत बातें करते थे और बहुत लोग कहते हैं कि उनका भी शायद मर्डर हुआ था या पता नहीं नेचुरल डेथ थी, नहीं पता, अ, जिस चीज़ का हमें एग्जैक्टली नहीं पता, हम कह भी नहीं सकते। राजीव दीक्षित जी विदेशों में बहुत यात्राएं करते थे और इंडिया से जुड़ी बहुत छोटी-छोटी बारीक बातों को निकाल के लाते थे। उनका ये कहना था कि वो कभी लंदन गए थे और वहाँ की लाइब्रेरी में उन्होंने क्लाइव के लिखे एक पत्र को पढ़ा और उस पत्र में लिखा हुआ था कि महज 300 सैनिकों के साथ हम लोगों ने इन लोगों को हरा दिया। हमारी किताबें कहती हैं 3000 प्लस सैनिक थे, लेकिन वो जो लेटर, ओरिजिनल लेटर लिखा था क्लाइव में, उसमें महज 300 सैनिकों का जिक्र है। अब ये नहीं पता कि वो 300 वाली बात सच्ची है या 3000, कुछ भी रहा हो, फिर भी ये शर्म की बात है कि 50,000 की ताकतवर सेना, जिसके पास हाथियों की सेना अलग थी, घोड़ों की अलग, वो किस तरह से हार सकती है महज 3000 लोगों से। अगर हम 300 को झूठा भी मान लें तो 3000 भी तो कोई बड़ी बात नहीं थी। कुछ लोगों की गद्दारी का परिणाम है कि इंडिया कैसे बीईआईसी के चंगुल में फंसेगा। मीर जाफर, अ, दगाबाज है, फायदा उठाएगा, लेकिन उस फायदे को असलियत में जब तुम जानोगे तो वो फायदा नहीं है, बहुत बड़ा नुकसान इसका भी है, क्योंकि जहां पहले बढ़िया सेनापति के रूप में था, अब आगे क्या होगा देखना। युद्ध हुआ ना वाला युद्ध हुआ, लेकिन फिर भी युद्ध में हार मानी गई siraj-ud-daulah की। siraj-ud-daulah का मर्डर कर दिया गया। अब बंगाल खाली है और बीईआईसी ने किसको पहले से कह रखा है कि तुम्हें नवाब बनाएंगे? मीर जाफर को। तो अब अगला bangal ka nwab कौन बनेगा? मीर जाफर। मीर जाफर ना महामूर्ख भी है, इसको मूर्ख बनाया गया और बीईआईसी ने कहते हैं इतना पैसा लूटा, किताबें लिखती हैं कि उस टाइम पर 3 करोड़ की लूट की थी। तुम ये देखो आज भी 3 करोड़ कितना बड़ा अमाउंट है। मैं तब की बात कर रही हूँ जब 3 करोड़ रुपए कितने बड़े रहे होंगे, इमेजिन करो कितना बड़ा। तो इस इतना पैसा लूट लिया और कहते हैं क्लाइव अकेला 20 लाख रुपए खा गया था और कंपनी ने कहा था कि हमारा जो ये फोर्ट विलियम था ना, इस पे हमारी क्षतिपूर्ति हुई है, 1 करोड़ 77 लाख रुपए इससे खा गए थे कि तुम्हारे पुराने वाले के अटैक के कारण इसमें नुकसान हुआ। तो इंडिया में कितना पैसा रहा होगा इमेजिन करो कि एक कंपनी 3 करोड़ रुपए लूट ले गई। और छोटी सी बात है, इससे फर्क नहीं पड़ा बंगाल पे, बंगाल को नाम दिया गया। अच्छा एक चीज और, मीर जाफर को ना कहीं कहीं कह देते हैं कि ये क्लाइव का गधा था, कि इतना मूर्ख था ये कि क्लाइव ने जो चाहा वैसा इससे पैसा निकाल लिया, इसको बेवकूफ़ बनाया और दो तीन साल खूब पैसा लूटा, मन मर्जी का पैसा लूटा। कंपनी से अलग उसके जो छोटे मोटे ये सैनिक टाइप के लोग थे ना, ये भी आते और मीर जाफर से खूब पैसा खा के जाते। मीर जाफर परेशान हो गया, दुखी हो गया। फाइनली मीर जाफर नानुकुर करने लगा और जब नानुकुर करने लगा तो कंपनी को लगा कि यार ये कोई आदमी थोड़ी है, ये कोई लायक आदमी तो है नहीं, दगाबाज है, गद्दार है, इसके साथ वैसे भी कोई नहीं होगा, इसको हटा देते हैं। और मीर जाफर को कहा पंद्रह हजार रुपये महीना पकड़ और यहाँ से गद्दी साफ कर। और मीर जाफर ने जैसा किया था वैसा भरना पड़ा। मीर जाफर के बाद नवाब बना दिया गया मीर कासिम को। मीर कासिम बहुत समझदार और चालाक आदमी हैं। मीर कासिम ने देखा कि भैया अंग्रेज़ों के इस इलाके में रह के जहां हम बैठे हैं, ये मुर्शिदाबाद में थे ना, यहाँ रह के तो बात नहीं बननी, क्योंकि इनके मुंह खून लग चुका था। इनका तो रोज़ का काम था जाना, पैसे निकाल के ले आना, फिर अगले दिन फिर जाना, पैसे, क्योंकि कामधेनु गाय है, जैसा चाहेंगे वैसा कर लेंगे। तो मीर कासिम ने सबसे पहले समझदारी की और इसने कहा मुझे राजधानी बदलनी चाहिए, क्योंकि इनके पैर पड़े हुए मुर्शिदाबाद। ये राजधानी ले गया मुंगेर, नई राजधानी बना ली। देखो पहले राजधानी थी ढाका, ढाका से मुर्शिद कुली खान ने बनाई थी मुर्शिदाबाद, और फिर ये मीर कासिम कहाँ ले गया? मुंगेर। मुंगेर का डिस्टेंस थोड़ा ज़्यादा है तो कम से कम रोज़ नहीं आके यहाँ पे बैठेंगे और रोज़ पैसा नहीं लेंगे। मीर कासिम ने दिमाग दौड़ाया कि मैं क्या करूँ कि मैं इस कंपनी के ऊपर थोड़ा सा कंट्रोल कर पाऊँ। तो मीर कासिम ने कहा देखो भाई तुम्हें टैक्स फ्री तो मिला ही हुआ था पुराने टाइम से, और तुम लोगों ने जो ये लड़ाई लड़ी थी इसमें इन लोगों ने ना चौबीस परगने ले लिए थे कि भाई इन परगनों से जो टैक्स आएगा वो हमें मिलेगा, मतलब कंपनी ने कमाई का साधन बना लिया था। तो मीर कासिम ने कहा भाई आपके पास कमाई का साधन हो गया, ये जो टैक्स फ्री आप चला रहे हैं अब ये बंद करना पड़ेगा, और आप एक काम करो, जो आप जितना व्यापार करते हो नौ परसेंट टैक्स मैं लूंगा। ये बात कंपनी को कौन कह रहा है? मीर कासिम। अब कंपनी को थोड़ी रास आएगा कि कोई हमसे टैक्स लेगा, भैया तेरे तो तू तो है ही क्या, तू तो छोटा सा bangal ka nwab है, हमारा टैक्स फ्री तो फर्रुख सियर ने कर दिया जो कि बादशाह था इंडिया का। अब कंपनी के मुंह खून लग चुका है, अब वो हटेगी नहीं, वो टैक्स देगी नहीं। तो इसने कहा कोई बात नहीं, टैक्स नहीं देते मत दो, कोई दिक्कत नहीं भाई, अब तुम टैक्स नहीं देते तो मैं क्या करूं, मैं अपने पार्ट पे काम कर सकता हूं, मैं इंडियन जो व्यापारी है ना इनका भी टैक्स फ्री करूंगा। अगर इंडियन व्यापारियों का टैक्स फ्री हो जाएगा व्यापार तो ये लगा लो दोनों बराबरी पर आ गए। और अगर आपको पता हो तो इंडिया के कपड़े की किसी भी चीज़ की क्वालिटी उस टाइम पर अंग्रेज़ों की हर चीज़ से बेहतर थी। हम क्वालिटी में नंबर वन थे अंग्रेज़ों के सामान के सामने। आज हम एक्सपोर्ट और इंपोर्ट में देखते हैं कि इंपोर्टेड चीज़ें अच्छी हैं, लेकिन ये सच्चाई है कि इंडिया के माल के सामने ये विदेशी माल टिक नहीं सकता था। ये सस्ता पड़ता था ना क्योंकि टैक्स नहीं था। हमारे माल पर टैक्स लगता था, हमारा माल महंगा हो गया, इनके माल पर टैक्स था नहीं, इनका माल सस्ता, इनका माल बिकता था। तो राजा ने कहा ठीक है तुम टैक्स नहीं देते भाई, मैं अपनी कमाई का साधन छोड़ता हूँ और मैं इंडियन से भी टैक्स नहीं लूंगा।
इस बात से चिढ़ गए ये कि अच्छा अगर इंडियंस का भी टैक्स फ्री कर दिया तो हमारा माल कौन खरीदेगा। और फिर इन्होंने प्लानिंग की कि कैसे ना कैसे करके मीर जाफर के बाद मीर कासिम को हमने गलती से रख लिया। इसके ऊपर कुछ अटैक, लड़ाइयाँ हुई, मीर कासिम को बंगाल से जाना पड़ा। लेकिन मीर कासिम इतना कमज़ोर आदमी नहीं था। मीर कासिम ने प्लान किया और मीर कासिम ने अपने जैसे कुछ लोगों को जोड़ के एक संगठन बना लिया। अब एक आदमी है मीर कासिम, जो कहाँ का नवाब है? बंगाल का, जिसने बीईआईसी को सीधा करने के लिए इंडियन व्यापारियों का टैक्स फ्री करने का प्लान कर लिया था। बंगाल का राजा है ये, नवाब है। एक आदमी है siraj-ud-daulah, siraj-ud-daulah ये अवध का नवाब है। अवध भी काफ़ी रिच उस टाइम में स्टेट हुआ करता था, अवध यहाँ का नवाब है ये। और एक पूरे इंडिया में जो बैठा है मुगल बादशाह, जिसका नाम है शाह आलम सेकंड, शाह आलम द्वितीय, ये मुगल बादशाह है, यानी ये औरंगजेब के वंशजों में जो लाइन है पूरी उसमें है ये। अब ये तीन इकट्ठे हो गए, इनकी तो बहुत बड़ी सेना तो रही होगी, बेशक ये बचे कुछ हैं, लेकिन ये मानो कि इतनी बड़ी डायनेस्टी एकदम से खत्म नहीं होती, कितने ही कमजोर हों तब भी ये बादशाह थे। सत्तावन की क्रांति तक बादशाह चली है ना, तो ये बहुत बड़े बादशाह हैं, बेशक कमजोर हैं लेकिन सेना इनके पास है। अवध में भी पैसा खूब था तो सेना इनकी भी ताकतवर थी। और मीर कासिम जो था बंगाल का नवाब था, ये तो बंगाल तो मैंने बताया बहुत अमीर था ही। इन तीनों ने इकट्ठे होके, ये शाही सेना, ये अवध की सेना, ये बंगाल की सेना, और इन तीनों ने इकट्ठे होके बक्सर में एक युद्ध लड़ा वर्सेस किसके खिलाफ? ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी। क्या वहां देखते हैं, तुमने प्लासी में चीटिंग से siraj-ud-daulah को हरा दिया, मार दिया, हराया क्या, मार दिया चीटिंग करके, लेकिन अब हम लड़ेंगे और वहां क्लियर होगा कि इंडिया पे किसका राज होगा, तुम्हारी चलेगी या हमारी। अब बक्सर में बीईआईसी पूरे गर्मजोशी के साथ, तैयारी के साथ आ गई। बीआईसी कॉन्फिडेंट थी और कॉन्फिडेंस देखो हद से ज़्यादा था, क्योंकि जहां इतनी बड़ी सेना आने वाली है, अवध की ताकतवर सेना है, बंगाल कोई कमज़ोर नहीं है, वहां एक छोटी सी कंपनी आएगी लेकिन वो कॉन्फिडेंट है कि हम जीत जाएंगे। और ऐसा ही हुआ, अजीब बात है, ऐसा ही हुआ। ये लड़ाई झूठी नहीं है, ये सच्ची लड़ाई है और इस लड़ाई में बीईआईसी की जीत हुई। और ये इतनी बड़ी सेनाएं जिसमें शाह आलम द्वितीय मुगल बादशाह की सेना, अवध के नवाब की सेना और बंगाल के नवाब की सेना, तीनों की संयुक्त सेना हार गई। अब कोई चीटिंग नहीं थी, सच की लड़ाई थी। हम प्लासी को चीटिंग मानते हैं क्योंकि वो सच में नहीं हुई थी, लेकिन ये सच की लड़ाई है जिसमें बीईआईसी जीत गया। अब बीईआईसी जीत गया ना, तो अब ये मानो इंडिया पे राज चलेगा। अब तक तो बंगाल के पीछे था ये, अब ये इंडिया पे राज करने का रास्ता इसने बना लिया। और इस हार के बाद मीर कासिम भाग गया, बाद में उसकी हत्या कर दी गई, उसका कत्ल कर दिया गया, इनका चैप्टर क्लोज हो गया। तो बंगाल की टेंशन तो हट गई। शुजाउद्दौला को कहा एक संधि कर लेते हैं, नहीं तो फिर तुम देखो या तो मारे जाओगे। एक संधि की गई जिसको कहा जाता है इलाहाबाद की संधि। ये संधि दो पार्ट्स में है, इलाहाबाद की संधि।
एक इंपॉर्टेंट चीज़ और बता दूं, जब ये बक्सर का युद्ध हो रहा था ना, तब क्लाइव यहाँ नहीं थे, तब यहाँ पे हेक्टर मुनरो थे, और क्लाइव आ जाते हैं जब ये संधि होती है। तो युद्ध में क्लाइव नहीं है, लेकिन युद्ध के बाद जब संधि हुई है तब क्लाइव यहाँ प्रेजेंट है। अब इलाहाबाद की संधि दो बड़े राजाओं के साथ हुई है। एक तो अवध का नवाब है जिसका नाम है शुजाउद्दौला, शुजाउद्दौला, और एक मैंने बताया शाह आलम द्वितीय जो कि मुगल बादशाह है, बचा हुआ मुगल शाह आलम द्वितीय। मुगल से कहा कि भैया आपकी गलती है कि आप क्यों आए बंगाल के नवाब के साथ और आपकी वजह से हमें लड़ना पड़ा, अब इसका जुर्माना आपको देना पड़ेगा। और इंडिया का वो हिस्सा जहां का वो नवाब मारा गया, बंगाल, बिहार और उड़ीसा, इन तीनों इलाकों की जो दीवानी है उसका अधिकार हमें मिलेगा। यानी अब यहाँ पे टैक्स इकट्ठा करने की पावर हमारे हाथ में। कंपनी कितनी चालाक है देखो, विदेशी हैं, यहाँ एक रुपए का इनका कोई बेस नहीं है, कुछ भी नहीं किया। स्टार्टिंग में टैक्स देते थे, फर्रुख सियर ने वो भी मना कर दिया, तीन हज़ार रुपये में सारा पूरा साल निकालना तो कुछ था ही नहीं। और अब हमारे ऊपर हावी होके कह रहे हैं कि बंगाल, बिहार और उड़ीसा की दीवानी कंपनी के हाथ में आएगी, यानी जो पैसा इकट्ठा होगा ना वो कंपनी के पास जाएगा। और कंपनी अगर इतना कमाएगी, जब एक बंगाल कामधेनु गाय है तो सोचो उड़ीसा और बिहार में भी तो कितना पैसा था, कितना ज्यादा संसाधन थे। तो अब कंपनी ने एक बढ़िया ताकतवर बेस बना लिया और इस बेस, इस पैसे के बेस पे एक बड़ी ताकतवर सेना बनाएगी और फिर इंडिया पे अटैक करके इंडिया के लोगों को मार के यहाँ के राजाओं को खत्म करके और यहाँ पे राज करेगी कंपनी। तो उसकी शुरुआत हो रही है ये। मुगल बादशाह शाह आलम द्वितीय से बंगाल, बिहार और उड़ीसा की दीवानी ले ली, यानी बहुत अच्छी इनकम का सोर्स बन गया, बिना कुछ किए धरे बढ़िया इनकम आ गई। अवध के शुजाउद्दौला को क्या कहा, एक किला था इनका, चुनार का किला, कहते हैं अभेद किला था, ये बहुत बढ़िया किला था, ये ऐंठ लिया इनसे कि ये किला हमारा। और सिर्फ इतना नहीं, पचास लाख रुपए उस टाइम पे ले लिए। उस टाइम पचास लाख की कीमत सोचो कितनी बड़ी रही होगी, पचास लाख आज भी बहुत बड़ी रकम है आम आदमी के लिए। पचास लाख रुपए चुनार का किला, और इनको कहा कि जो तुम्हारा ये अवध का हिस्सा है ना, इसमें से इलाहाबाद और एक कड़ा, इलाहाबाद और कड़ा, ये दो इलाके कंपनी के हैं। यानी देखो अवध के हिस्से में भी हिस्सा ले लिया, बाकी उसको वापस कर दिया नवाब को, और फिर कहा कि पचास लाख रुपए दे और चुनार का किला दे, और अब के बाद हमारी एक सेना रहेगी तेरे खर्चे पर तेरे इलाके में, और तेरे इलाके में हम टैक्स फ्री व्यापार करेंगे। तो बुरी तरह से नुकसान में आया अवध का नवाब। किला गया, पचास लाख रुपए कैश गए, और उसके अलावा कड़ा गया इसके हाथ से, कड़ा एक इलाके का नाम है, और इलाहाबाद इसके हाथ से गया। सेना उनकी पलेगी, खर्चा ये देगा, और यहाँ पे अपने इलाके में टैक्स फ्री व्यापार कराना पड़ेगा। तो कितना ज्यादा नुकसान हुआ अवध का, और अवध का क्या, इंडिया का नुकसान हुआ। मुगल बादशाह के हाथ से क्या गया, पैसा कमाई का बड़ा साधन, जिसमें बंगाल, बिहार और उड़ीसा की दीवानी थी। और इस इलाहाबाद की संधि ने अंग्रेजों की जड़ें मजबूत कर दी इंडिया में। अब ये इतनी मजबूती पकड़ेंगी कि धीरे धीरे करके ये साउथ इंडिया, नॉर्थ इंडिया सब कुछ कवर ले, कर लेंगे और फिर इंडिया पर राज चलेगा ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का। कितनी अजीब बात है कि 1707 तक जब तक औरंगजेब बैठा था इनकी हिम्मत नहीं थी, और उनके मरने के भी 50 साल बाद इनको लगा कि इंडिया पे राज किया जा सकता है, क्योंकि 1707 से 1757 में इनकी हिम्मत बढ़ी थी प्लासी युद्ध के टाइम पर, और फिर उसके कुछ साल बाद 1764 में बक्सर का युद्ध, और फिर तो ये क्लियर हो गया कि इंडिया पे राज चलेगा अब लंबे टाइम तक बीईआईसी का। उम्मीद करती हूँ सारी बातें समझ में आ गई होंगी। ये दोनों हिस्ट्री के टॉपिक क्लास के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है, कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में ये आते हैं। एक बार रिवीजन कर लेते हैं इनकी फटाफट से और फिर आज की क्लास का एंड। देखो अब जितना पढ़ा है ना, जितनी कहानियां सुनाई हैं वो सब एक बार फैक्ट के फॉर्म में पढ़ लेते हैं। बंगाल का नवाब पहले दीवान बना, फिर सूबेदार बना, ये बन गए थे मुगल बादशाह औरंगजेब के टाइम में। मुर्शीद कुली खां जब ये सूबेदार बनेगा तो अपना स्वतंत्र शासक है, फिर अपनी राजधानी ढाका से ले जाएगा मुर्शिदाबाद। फर्रुख सियर ने क्या कर दिया, व्यापारिक फरमान जारी कर दिया और कहा कि कंपनी टैक्स फ्री व्यापार कर सकती है, महज तीन हजार हमें दे दो दिल्ली में बैठे आदमी को, और तुम टैक्स फ्री जाके वहां व्यापार करो, कोई तुम्हें रोकेगा नहीं। राजधानी ढाका से मुर्शिदाबाद कौन ले गया था, मुर्शीद कुली खां, स्वतंत्र शासक था पहला। उड़ीसा का कार्यभार भी इनको मिल गया और बाद में इनके दामाद को बिहार भी मिल गया, तभी तो उड़ीसा, बंगाल और बिहार इकट्ठे कहलाते हैं। अलीवर्दी खां इनके दामाद के अंडर काम करता था, लेकिन महत्वाकांक्षी था, दामाद को हटाया और अपने आप नवाब बन गया। बेटा कोई था नहीं, तीन बेटियां थी, तीनों बेटियों में सबसे छोटी बेटी का बेटा था siraj-ud-daulah, जिसको अपनी मौसियों से, अपने आ, मौसियों के बच्चों से लड़ाई झगड़ा करना पड़ा। छोटी बेटी का बेटा siraj-ud-daulah नवाब बन गया। इसके बाद क्या हुआ, इसके बाद जब ये सब चल रहा था तो यूरोप में भी सप्तवर्षीय युद्ध छिड़ गया 1756 से 1763 के, और मेनली दो ताकत लड़ेंगी, ब्रिटेन और फ्रेंच ईस्ट इंडियन कंपनी। ये दोनों यूरोप में भी लड़ रही हैं, इंडिया में भी लड़ रही हैं। कर्नाटक युद्ध हुआ। इसी दौर में या दोनों ने कोशिश की कि अपने अपने इलाके की किलेबंदी कर दें ताकि उस पर दूसरा अटैक ना कर पाए। अब siraj-ud-daulah ने कहा भाई तुम मेरे इलाके में मेहमान हो, यहाँ पे तुम किराए पे एक तरह से काम कर रहे हो, किलेबंदी मत करो। नहीं माने, किलेबंदी नहीं माने तो लड़ाई करनी पड़ी। और किलेबंदी फिर जून छप्पन में siraj-ud-daulah ने इनसे वो फोर्ट विलियम छीन लिया। अब इतनी आसानी से फोर्ट विलियम थोड़ी जाने देंगे। जनवरी में वापस से क्लाइव ने फोर्ट विलियम पर अधिकार कर लिया। एक छोटी सी घटना रह गई थी, ब्लैक होल की घटना, आ, शायद मैंने बताई नहीं। ब्लैक होल की घटना ना झूठी है, महा झूठी घटना है, हो नहीं सकती, पर ऐसा लिखा गया है कि siraj-ud-daulah ने निर्मम हत्या कर दी अंग्रेजों की, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के कुछ आदमियों की। ये जे जेड हॉलवेल लिखते हैं कि एक चौदह बटे अट्ठारह मतलब फोर्टीन इंटू एटीन इतना एक कमरा लेके उसमें वन फोर्टी सिक्स आदमी इन्होंने भर दिए और इतना ज़्यादा मतलब भीड़ हो गई वहाँ, दम घुट गया लोगों का कि वो सारे मारे गए, तेईस आदमी बचे थे। ये झूठी बात है क्योंकि इतने छोटे कमरे में इतने आदमी आ ही नहीं सकते। पर हाँ, एक अंग्रेज़ों के मन में आया कि शायद हमारे साथ इन्होंने गलत किया, निर्मम हत्या की है। जनवरी 1757 में क्लाइव ने फिर कलकत्ता छीन लिया। पहले siraj-ud-daulah ने छीना, इसने फिर छीन लिया। तो प्लासी की पृष्ठभूमि तैयार हो गई। इस पृष्ठभूमि में क्या हुआ? प्लासी के परिणाम, मीर जाफर की दगाबाजी के कारण कौन हार गया? siraj-ud-daulah मारा भी गया। मीर जाफर नवाब बन गया, पर कैसा नवाब? गधे के रूप में काम करने वाला, क्योंकि क्लाइव ने जैसा चाहा वो इसको करना पड़ा। कामधेनु गाय, जितना चाहो पैसा उठा लो। एक नौकर जो था ना कंपनी का, वो भी अमीर बन गया इस जाफर के टाइम पर। कंपनी को 24 परगने की जमींदारी मिल गई, पैसे खाने का तरीका बन गया, जब मन करे पैसे उससे ले आओ और जमींदारी का पैसा तो आना ही आना है। तीन करोड़ की लूट की इन लोगों ने, बीस लाख तो क्लाइव अकेला खा गया था, एक आदमी बीस लाख खा गया। एक करोड़ सतहत्तर लाख क्षतिपूर्ति के रूप में ले लिए कि तुमने जो वो siraj-ud-daulah ने ये फोर्ट विलियम पे काम किया था ना, उससे हमारा बहुत नुकसान हुआ, इसका पैसा तुम भरो। तीन करोड़ टोटल में कहते हैं उस टाइम खा गया, क्या पता ज्यादा कम कितना। बहुत बड़ी सेना बना ली। बड़ी सेना कैसे बनाई? क्योंकि जमींदारी मिली थी चौबीस परगनों की, बीआईसी ने अपनी सेना तैयार कर ली तो प्लासी लड़ना आसान हो गया। फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी पिछड़ गई। फ्रेंच क्यों पिछड़ गई? क्योंकि एक तो कर्नाटक युद्धों में हार रही थी और फिर वांडीवाश में भी ये हार गई। तो अब यहाँ पे राज चलेगा बीईआईसी का। 1760 से 63 में देखो क्या हुआ, कामधेनु गाय बन गया बंगाल। जो चाहे बंगाल से मांग लो। कामधेनु गाय होती है इच्छाधारी, जैसी इच्छा हो वैसा मांग लो, वो गाय आपका मन की इच्छा पूरी करेगी। तो बंगाल कामधेनु गाय है। कहते हैं एक बोरे के समान बंगाल था, जो हाथ डाल के निकालेगा उसका हाथ भरा ही आएगा, इतना पैसा था यहाँ, इतना ज़्यादा समृद्ध था। खुली लूट मची, बीईआईसी का लालच हद से ज़्यादा बढ़ गया। कोई ऐसा कंपनी का आदमी नहीं बचा जिसने पैसा ना लूटा हो हमारे देश का, बंगाल से। कुशासन का आरोप लगा दिया मीर जाफर पर। मीर जाफर को बाद में क्या बोले कि तू ठीक से काम नहीं कर रहा और तू हट, और इसकी जगह किसको बनाएंगे? मीर आ, आलम, इसको मीर आ, कासिम को। तो मीर जाफर को हटा दिया गया, पंद्रह हजार रुपये मासिक पे इसका काम हटा दिया। मीर कासिम नवाब बना, समझदार आदमी है, अपनी राजधानी उठा के मुंगेर ले गया। तो राजधानी मुर्शिदाबाद से मुंगेर ले गया, सेना पे अपनी पे काम किया, पर्सनल सेना बढ़िया बनाई। और क्या बोला उनको कि तुम टैक्स दो, और अगर टैक्स नहीं देते तो मैं अपने इंडियंस से भी टैक्स नहीं लूंगा, बराबरी पे आ जाओ ना, कंपटीशन करो। तो बीआईसी से नौ परसेंट टैक्स की डिमांड की, वापस मीर जाफर को नवाब बना दिया। कंपनी ने कहा भाई तू तो कल को हमारे सिर पे चढ़ेगा, हटा दिया युद्ध करके और फिर बना दिया इसको। ये कैसा आदमी है देखो, इसकी अपनी कोई स्टैंड ही नहीं है। पहले ये किसके खिलाफ गया था? siraj-ud-daulah. फिर ये कैसा गधा, गधे के रूप में जाना जाता है क्लाइव का, जैसा चाहा वैसे इसको नचाया, फिर हटा दिया कि तू कुछ नहीं कर रहा, पंद्रह हजार रुपये पकड़ और हट यहाँ से। अब वापस ले आया और ये आ भी गया। अजीब बात, बात देखो इसमें, मीर जाफर वापस नवाब बना। मीर कासिम समझदार है, ऐसे हाथ पे हाथ रख के नहीं बैठा, अवध के नवाब के साथ गया और फिर दिल्ली में शाह आलम द्वितीय, और इकट्ठे होकर तीनों ने अपनी संयुक्त सेना बनाई, जिसकी लड़ाई हुई बीईआईसी से। हेक्टर मुनरो था इस टाइम, क्लाइव नहीं था। इस लड़ाई में हार गए ये लोग। मीर कासिम तो बाद में मारा गया, बंगाल वाला। शुजाउद्दौला से 50 लाख रुपए, चुनार का किला और कड़ा और इलाहाबाद का इलाका कंपनी ने टैक्स फ्री व्यापार करेंगे और तेरे खर्चे पे सेना हमारी पलेगी। बीईआईसी कर रही है सारे काम। और शाह आलम से क्या कहा, बंगाल, बिहार और उड़ीसा की दीवानी हम लेंगे, यानी कमाई का तगड़ा साधन बना लिया। तो इस फाइनली देखें तो इन सबका फायदा अकेली किस कंपनी को मिला, बीईआईसी को। और कुछ एक गद्दारों की वजह से इंडिया देखो कैसे धीरे धीरे, जैसे मकड़ी के जाल में देखा है कैसे कई बार छोटा सा कोई कीड़ा मकोड़ा फंस जाता है, वो एक एक एंट्री करता है फिर वो धीरे धीरे उलझता जाता है। ऐसा ही हमारे साथ हुआ। एक छोटा सा स्टार्टिंग हुई थी बंगाल से और फिर धीरे धीरे उस छटपटाते हुए कीड़े की तरह एक मकड़ जाल में फंसता चला गया इंडिया, और इसके बाद साउथ इंडिया और फिर पूरे भारत पर राज चला बीईआईसी का। कोई 10-20 साल नहीं, पूरे 200 साल राज करके गए हैं अंग्रेज। इनमें से 100 साल कंपनी राज कर गई, सत्रह सौ सत्तावन प्लासी से लेके अठारह सौ सत्तावन, और उसके बाद 90 साल महारानी ब्रिटेन के अंडर इंडिया का शोषण हुआ। इंडिया बहुत अमीर था, ये सच्ची बातें हैं। इंडिया सच में सोने की चिड़िया था। आप देखो 3 करोड़ रुपए उस टाइम की बात कर रहे हैं, 50 लाख कैश उस टाइम की बात कर रहे हैं। तो इंडिया बहुत समृद्धशाली था, लेकिन इतना पैसा लूटा अंग्रेजों ने, इतना पानी की तरह पैसा यहाँ से बहाया कि आज इंडिया देखो गरीब देशों में गिना जाता है। हम लोग कितने ज्यादा रिच थे। अंग्रेजों में और मुगलों में जमीन आसमान का अंतर था। मुगल जब स्टार्टिंग में आया था बाबर, तो वो भी इंडिया को लूटने के टारगेट से ही आए थे सब लोग। दिल्ली सल्तनत जब आई थी ना स्टार्टिंग में, तो उनका टारगेट भी यहाँ धन लूटना था। लेकिन उनमें और अंग्रेजों में बहुत बड़ा अंतर था कि वो इंडिया से लूट के पैसा बाहर नहीं ले गए। अगर अकबर ने इंडिया से टैक्स कमाया तो इंडिया में ही लगाया, शाहजहां ने इंडिया से टैक्स कमाया तो इंडिया में ही लगाया। आज इंडिया के कमाई का, टूरिज्म का एक बड़ा साधन है ताजमहल। ताजमहल में पैसा खर्च हुआ था ना, आज तक उस पैसे खर्चे से इंडिया की सरकार को पैसा मिल तो रहा है। आज भी कितने विदेशी आते हैं घूमने मेहरौली में, कुतुब मीनार देखने, दिल्ली सल्तनत की देन है। यानी अंग्रेजों ने जो पैसा कमाया वो बाहर भेज दिया, लूट लिया इंडिया को। लेकिन मुगलों ने और दिल्ली सल्तनत ने जो पैसा यहाँ से कमाया वो यहीं लगा दिया, बाहर नहीं लेके गए। हैं सारे विदेशी थे, लेकिन देखो अंतर कितना था। मध्यकाल में जो लोग आए ना, उन्होंने इंडिया को इंडिया माना कि भैया हमारा देश है, यही है उनका सब कुछ। लेकिन जो ये अंग्रेज आए, इन्होंने कभी इंडिया को इंडिया माना ही नहीं। इनके लिए इंडिया सिर्फ सोने की चिड़िया था जिसको लूटना इनका टारगेट था। और उनकी बुराई क्यों करें, इसमें कुछ गद्दार हमारे भी तो थे। मीर जाफर जैसे लोग अगर ना होते, अगर औरंगजेब ने जब इन लोगों ने इसको लूटा था हुगली को, उस टाइम पे इनको खदेड़ दिया होता, भगा दिया होता, तो शायद इंडिया का इतिहास कुछ और होता। लेकिन ये काश वाली बात है, और काश तो बहुत सारे हैं हिस्ट्री में। तो आज इतना ही पढ़ लेते हैं, बाकी अगली क्लास में पढ़ेंगे। चलिए, क्लास इतनी ही थी। चलते चलते एक दो बात आप लोगों से करना चाह रही थी। परसों मैंने पहली क्लास ली थी और थैंक यू सभी स्टूडेंट्स का, बहुत अच्छा रिस्पॉन्स रहा। आ, मेरे ख्याल नाइन्टी थाउजेंड प्लस कुछ हो गया है, लाख के आसपास वो व्यूज़ उसके चले गए हैं। बहुत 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 शुक्रिया, क्योंकि इतनी बड़ी तादाद में जब स्टूडेंट्स क्लासेस को देखते हैं तो टीचर को बहुत मोटिवेशन मिलता है। और जो मैंने कल क्लास ली थी उसमें फिफ्टी थाउजेंड के राउंड स्टूडेंट्स ने देख लिया है। अब अपने आप पढ़ने का, पढ़ाने का मन करता है, क्योंकि ये टीचर के लिए एक बहुत बड़ा मोटिवेशनल फैक्टर होता है कि क्लास को बच्चे देख रहे हैं, पसंद कर रहे हैं। और सभी लोगों का शुक्रिया जिन्होंने इसको आगे बढ़ाया है। Thank you, good night. आज इंग्लिश की क्लास नहीं है, बाकी क्लासेस कल कंटिन्यू होंगी। Thank you.